गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं dr v k mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. जो लगातार चिंता करने की आदत है, लगातार एंजाइटी की आदत है, लगातार सोचने की आदत है, लगातार छोटी-छोटी चीजों से परेशान करने की आदत है, हम ऐसा मान के चलते हैं कि इससे सिर्फ ब्रेन को ही दिक्कत होती है। अगर एंजाइटी होगी तो हमारे ब्रेन को दिक्कत होती है या ब्रेन परेशानी में आता है। ऐसा है नहीं। जब एंजाइटी आपको होती है या आप अनावश्यक चिंताएं करते हैं तो इसका असर आपकी पूरी बॉडी पर दिखाई देता है। आज हम बात करेंगे कि जो एंजाइटी है या वरीज हैं, ये हमारी बॉडी पर क्या असर लेके चलती हैं। नंबर एक, आप ये देखिए कि कितनी जो एंजाइटी है उसको ज्यादा माना जाता है। ये बात तो सही है कि चिंताएं तो लगातार होती हैं, चिंताएं सभी को होती हैं, लेकिन एक एंजाइटी आती है, चिंता आती है, काम खत्म हो जाता है, खत्म हो जाती है। लेकिन कोई ऐसी वरी है जो हफ्ते दर हफ्ते बनी हुई है, लगातार बनी हुई है, या कोई ऐसी चिंता है या वरी है जो आपके नॉर्मल जो काम है उसको अफेक्ट कर रही है, या आपकी जो होम लाइफ है उसको अफेक्ट कर रही है, तो साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि ये नॉर्मल नहीं है और इसके लिए आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है। क्योंकि लगातार अगर वरीसम रहे आप रहेंगे तो धीरे-धीरे आपके जो बॉडी के ऑर्गन्स हैं उन पर इफेक्ट दिखाई देने चालू हो जाएंगे या आपको एंजाइटी डिसऑर्डर डेवलप हो जाएगा। नाउ जो लगातार चिंताएं होती हैं या एंजाइटी होती है उससे आपके अलग-अलग सिस्टम पर क्या फर्क पड़ता है। सबसे पहले देखिए हार्ट। अगर आपको वरी करने की आदत है या आपको एंजाइटी की एक आदत है तो आपका ब्लड प्रेशर ऊपर जाने की संभावना है। यह बात बिल्कुल सही है कि हार्ट की प्रॉब्लम या हार्ट अटैक की जो पॉसिबिलिटी है वो हमेशा ज्यादा होती है। ऑल दोज पीपल जिनमें स्ट्रेस ज्यादा है हार्ट अटैक के लिए प्रोन हो जाते हैं। जो ब्रेन का स्ट्रोक है वो भी वास्तव में एंजाइटी से लिंक माना जाता है। साइंटिफिकली ये माना जाता है कि अगर आपको एंजाइटी ज्यादा है तो एंजाइटी के चलते आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेस जो हार्मोन्स हैं वो ऊपर की तरफ जाते हैं। जो स्ट्रेस हार्मोन्स हैं उनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इज द कार्टिसोल। ये ऊपर की तरफ जाएंगे तो आपकी हार्ट रेट ऊपर की तरफ जाएगी, आपके जो ब्लड वेसल है या खून की नसें हैं वो अंदर हल्का सा इंफ्लेमेशन डेवलप होगा। इंफ्लेमेशन डेवलप होगा तो जो आर्टरीज हैं वो थोड़ी सी हार्डन होती हैं। इसके अलावा अनहेल्दी कोलेस्ट्रॉल डेवलप होगा और उसके बाद फिर प्लेथोरा ऑफ प्रॉब्लम्स चालू हो जाती हैं। उनमें से high blood pressure, heart attack, stroke are the one. तो हार्ट जो है ना डायरेक्टली अफेक्टेड होता है अगर आपको लगातार चिंता करने की आदत है। Second one is the nervous system. आप जानते हैं कि हमारी बॉडी का यह सबसे इंपॉर्टेंट नेटवर्क है। ये ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स और न्यूरॉन्स, इन चार चीजों से बना हुआ होता है। जब भी आप बहुत वरीसम होते हैं, चिंताओं से घुरे घिरे हुए होते हैं, तो आपकी बॉडी स्ट्रेस हार्मोन बनाती है, आपकी हार्ट रेट ऊपर की तरफ जाती है, आपकी ब्रीदिंग डिस्टर्ब होती है, आपका ब्लड शुगर भी ऊपर की तरफ भागता है, आपकी बॉडी का जो सर्कुलेशन है ब्लड का वो हमेशा हाइपर डायनेमिक या तेजी रफ्तार में रहता है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि ये सब गड़बड़ी होंगी तो आपका जो नर्वस सिस्टम है, इसकी जो फंक्शनिंग है वो हमेशा अफेक्टेड होगी। The next one are the muscles. जो मसल्स हैं particularly in the shoulder, in the neck, they are the target. Scientifically अगर आपको एंजाइटी है, आपको लगातार वरीज बनी हुई हैं, तो उसके चलते आपकी शोल्डर और जो नेक की मसल्स हैं वो टेंस होती हैं। आपको माइग्रेन या टेंशन हेडेक होने की जो संभावना है वो हमेशा ज्यादा होती है। इसलिए जितने भी इस तरह की जो ना थेरेपीज हैं, चाहे वो मैसेज थेरेपी हो जिसमें आप मसाज कराते हैं, रिलैक्सेशन टेक्निक्स हैं या डीप ब्रीदिंग है, इन सबसे इस चीजों में फर्क पड़ता है। क्योंकि अगर आपको लगातार वरी करने की आदत है या आपको एंजाइटी है तो नेक एंड शोल्डर की जो मसल्स हैं ये टारगेट हैं जिनमें सबसे ज्यादा दर्द होगा आपको, तो migraine and tension headache develop हो जाते हैं। Now look at the breathing. अगर आप बहुत चिंता करते हैं, आपको एंजाइटी होती है, तो आपने खुद मार्क किया होगा कि जब आप बहुत परेशान होते हैं तो आपकी सांस लंबी लंबी चलने लगती है, आप सांस बहुत गहरी गहरी लेने लगते हैं, जैसे नॉर्मल फिनोमेना। ये आप रियलाइज भी नहीं करते हैं, लेकिन अगर आपको चिंताएं हैं तो आपकी बॉडी ऑटोमेटिकली ऐसा करती है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको ऑलरेडी ब्रीदिंग ट्रबल है, से फॉर एग्जांपल आपको अस्थमा है, आपको लंग डिजीज है, साथ में एंजाइटी के चलते आपको डीप ब्रीदिंग हो रही है, तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम आपकी एक्सेसरबेट हो जाएगी। ये एक चौथा आई मीन आयाम है एंजाइटी का जो आपको समझने की जरूरत है। नाउ अगर आप क्रॉनिक स्ट्रेसर हैं, आपको लगातार एंजाइटी रहती है, तो उसके चलते जैसा मैंने कहा स्ट्रेस हार्मोन ऊपर की तरफ जाता है। जो स्ट्रेस हार्मोन है बेसिकली इज द कॉर्टिसोल जो ऊपर की तरफ जाएगा। जो कॉर्टिसोल है वास्तव में ये हमारी जो ब्लड शुगर की जो लेवल है उसको ऊपर की तरफ लेके चलता है। अगर आपको लगातार स्ट्रेस है, लगातार कॉर्टिसोल ऊपर की तरफ है, तो लगातार जो ब्लड शुगर है वो ऊपर की तरफ भागने की ताकत रहेगी, और एक लगातार ऊपर की तरफ रहेगी तो इंसुलिन रेजिस्टेंस होने की जो एक संभावना है वो हमेशा बढ़ेगी। अगर ऐसा है तो आपको डायबिटीज मेलाइटिस होने का जो खतरा है वो हमेशा बढ़ जाएगा। और एक बार डायबिटीज हुई तो जो भी एक कॉम्प्लिकेशन डायबिटीज से रिलेटेड है वो हमेशा आने की संभावना होती है। The next one is the immune system. अगर आपको कांस्टेंट एंजाइटी स्टेट है, आपको लगातार जो है चिंताएं घेरी हुई हैं, तो आपका जो इम्यूनिटी का सिस्टम है वो वास्तव में डिप्रेस होकर चलता है। अगर ये डिप्रेस होकर चलेगा तो इसके जो फिजिकल इफेक्ट्स हैं वो दिखाई देंगे।
और जो छोटे-छोटे जो ऑर्गेनिजम्स हैं, वायरसेस हैं, ये वास्तव में उनके लिए आप आई मीन एक टारगेट हो जाते हैं। इस तरह की छोटे प्रॉब्लम्स जैसे फ्लू है, हर्पीज है, इन मोस्टली जो रेस्पिरेटरी जो वायरसेस हैं, सर्दी खांसी जुकाम जैसे जो वायरसेस हैं, ये आपको ज्यादा अटैक करने लगते हैं क्योंकि आपका जो इम्यून सिस्टम है वो नीचे की तरफ जाता है। नाउ अगर आपको एंजाइटी है, लगातार चिंता करने की आदत है, तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो पीछे नहीं रह जाता है, उस पर भी साइड इफेक्ट आते ही आते हैं। जब कभी अगर ज्यादा चिंता होगी या नर्वसनेस होती है तो आपने मार्क किया होगा कि खाने की थैली में बटरफ्लाइज महसूस होने लगती हैं। एक्चुअली जब भी आपको नर्वसनेस ज्यादा होगी तो कभी जी मिचलाने लगता है, आप नॉशियस फील करते हैं, कभी आपको वॉमिटिंग हो जाती है। अगर ज्यादा स्ट्रेस परसिस्ट करता है तो पेट में दर्द, पेट में जलन या एसिडिटी, अल्सर जैसी प्रॉब्लम होने की जब संभावना या एसिड रिफ्लक्स होने की जो संभावना है वो हमेशा बढ़ जाती है। ऐसे ही अगर इंटेस्टीन पर एंजाइटी का इफेक्ट आएगा या वरीज का इफेक्ट आएगा तो ये आपकी इंटेस्टीन की फंक्शनिंग को गड़बड़ करेगा। गड़बड़ करेगा तो या तो डायरिया होगा या कॉन्स्टिपेशन डेवलप होगा या अल्टरनेट डायरिया कॉन्स्टिपेशन डेवलप होगा, बिकॉज इंटेस्टीन पर जो वरीज हैं उनका साइड इफेक्ट जरूर आता है। And the last one is the sexual health. Scientific studies ये मानती हैं कि कांस्टेंट एंजाइटी स्टेट या लगातार चिंताएं जिसमें आपका ब्रेन लगातार जो पजल्ड रहता है, ये आपको फटीग भी करती हैं, आपको डिस्ट्रैक्ट करके चलती हैं। अगर ये फटीग ज्यादा होगी और डिस्ट्रैक्शन होगा तो आपकी जो सेक्सुअल ड्राइव है या जिसे लिबिडो कहते हैं वो हमेशा नीचे की तरफ जाएगी। जो क्रॉनिक स्ट्रेस है ये भी माना, माना जाता है कि आपके बॉडी के लेवल में जो टेस्टोस्टेरोन है उसको रिड्यूस करने की ताकत रखती है। <clears throat> जो क्रॉनिक स्ट्रेस है उससे स्पर्म का जो डेवलपमेंट है वो भी प्रभावित हो जाता है। In infertility is a very common problem with constant anxiety and worries. In women also, in post menopausal particularly अगर एंजाइटी स्टेट है तो हॉट फ्लश है, स्लीप इश्यूज वो सब ज्यादा होते हैं। तो जहां तक एंजाइटी का सवाल है, एंजाइटी सिर्फ ब्रेन में नहीं होती है। ऐसा नहीं है कि टेंशन हो रहा है तो सिर्फ ब्रेन में गड़बड़ हो रही है। जब आपको एंजाइटी होती है, जब आपको चिंता ज्यादा होती है, जब आपको टेंशन ज्यादा होता है, तो उसका जो असर है बॉडी के लगभग हर अंग पे दिखाई देता है, चाहे वो नर्वस सिस्टम हो, चाहे वो हार्ट हो, चाहे वो मसल हो, चाहे वो इंटेस्टीन हो, चाहे वो डाइजेस्टिव सिस्टम हो, चाहे वो इम्यूनिटी हो और चाहे वो आपकी सेक्स लाइफ हो, सबके ऊपर जो एंजाइटी है वो अपना एक साइड इफेक्ट लेके चलती है। तो इसलिए एंजाइटी को अलग करने की जरूरत है अगर आपको बॉडी के जो ऑर्गन्स हैं उनकी हेल्थ को ऑप्टिमाइज रखना है तो। जो क्रॉनिक वरी है या क्रॉनिक एंजाइटी है हमारे ऑर्गन्स को कैसे प्रभावित करती है, इसको समझने में यह वीडियो हेल्प करता है, तो इसको जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.